एफआईएस के इंडिया का फेवरेट स्टॉक HDFC BANK को हम डिटेल में स्टडी करेंगे आज के इस वीडियो में। सबसे पहले हम फंडामेंटल एनालिसिस शुरू करेंगे, फिर हम जाएंगे टेक्निकल एनालिसिस में, फिर सारी चीजों को साथ में बांधते हुए एक कंप्लीट कंक्लूजन रखने वाले हैं आपके लिए इस वीडियो में। बहुत ही ज्यादा एजुकेशनल ये वीडियो होने वाला है, तो लाइक अभी से ही कर दीजिएगा। काफी सारे नए पॉइंट्स आप सीखने वाले हो। वैसे भी एक ऐसा स्टॉक है जो पिछले कुछ समय से न्यूज में भी बना हुआ है और एक साल से ऊपर इसे हो गया है अंडर परफॉर्म करते हुए, तो I am very sure आपके दिमाग में सारे क्वेश्चन होंगे जिसके जवाब हम आज के सिंगल वीडियो में देने की कोशिश करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम HDFC BANK के फंडामेंटल एनालिसिस को करना शुरू करते हैं। फर्स्ट पॉइंट से डिस्कस करते हैं। ईपीएस की ग्रोथ रेट और सेल्स की ग्रोथ रेट पिछले आठ क्वार्टर के आप यहां पे चेकआउट कर सकते हो। आप देखोगे कि पिछले आठ के आठ क्वार्टर में ईपीएस की ग्रोथ रेट पंद्रह परसेंट से ऊपर की है। पिछले पांच क्वार्टर में आपको सेल्स की ग्रोथ रेट पंद्रह परसेंट से ऊपर की मिलेगी। ऑल्दो मार्च 2022, दिसंबर 2021 एंड सितंबर 2021 में जो सेल्स की ग्रोथ रेट थी वो दस परसेंट से नीचे की थी, पर रिसेंट पांच क्वार्टर में आपको सेल्स की ग्रोथ रेट और ईपीएस की ग्रोथ रेट दोनों पंद्रह परसेंट से ऊपर देखने को मिल रही है। एकदम रिसेंट क्वार्टर की जून 2023 की बात करें तो यहां पे ईपीएस की ग्रोथ रेट अट्ठाईस परसेंट की है, बहुत अच्छी है। सेल्स की ग्रोथ रेट अड़तीस परसेंट की है, बहुत अच्छी है। नेक्स्ट अगर हम एनुअल बेसिस पे जाके ईपीएस को चेकआउट करने की कोशिश करें तो 2021 में ईपीएस था 57 के आसपास का, नेक्स्ट ईयर 2022 में था 68.77 का एंड 2023 में 82.64 का है। अगर आप इसके कंप्लीटली फंडामेंटल्स में ईपीएस की ग्रोथ रेट, सेल्स की ग्रोथ रेट, सेल्स को, ईपीएस को देखोगे, आपको हमेशा एक कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। और यही कारण है जिसकी वजह से एफआईएस का ये इंडिया का one of the favourite stock है। आप हमेशा एक चीज नोटिस करिएगा, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एडिशनल है पर आपके लिए काम आएगा। कभी भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि एफआईएस ने इंडिया में आके किसी चिट्टर पिट्टर स्टॉक, किसी पेनी स्टॉक में पैसा लगा दिया। वो हमेशा अपना पैसा क्वालिटी पे लगाने की कोशिश करते हैं। उसी के अगेंस्ट में ऑल्दो उनके पास पैसा बहुत है, उसके बाद भी आप रेयरली देखोगे वो किसी पेनी स्टॉक में अपनी पोजीशन बना रहे हैं। पर इसी के अगेंस्ट में रिटेलर्स जिनके पास पैसा बहुत कम होता है, पर उन्हें लगता है कि क्योंकि मेरे पास पैसा बहुत कम है पेनी स्टॉक में लगाता हूं, क्योंकि एक रुपए का स्टॉक दस रुपए भी हो गया तो मेरा पैसा दस गुना हो जाएगा। इस होप गेम के कारण सिर्फ रिटेलर्स ही आपको मिलेंगे मेजर टाइम पेनी स्टॉक्स के पीछे। ध्यान रखिएगा, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके लिए होने वाला है। अगर हम प्रमोटर की होल्डिंग और कंप्लीट शेयर होल्डिंग पैटर्न की चेकआउट करें तो यहां पे आपको प्रमोटर की होल्डिंग 25.5% के आसपास स्टेबल मिलेगी। म्यूचुअल फंड की होल्डिंग 18.37% से बढ़ते बढ़ते पिछले तीन क्वार्टर में 19.13% पे पहुंच गई है। इंश्योरेंस कंपनी की होल्डिंग भी 8.11% से बढ़ते हुए 8.71% पे है। और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, जितने भी बाहर के फिरंगी इन्वेस्टर्स होते हैं, उनका पोर्टफोलियो का जो इन्वेस्टमेंट है इस स्टॉक में 32% से बढ़ते बढ़ते 53.93% पे पहुंच गया है। इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स की बात करें तो उनकी होल्डिंग भी 12% के आसपास स्टेबल है। पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है, एफआईएस का भरोसा इस स्टॉक पे रेगुलरली बना हुआ है, जो इस स्टॉक के लिए सबसे पॉजिटिव बात हो जाती है। मैनेजमेंट टीम के नाम आप यहां पे चेकआउट कर सकते हो। मेजर शेयर होल्डर्स की बात करें तो सबसे पहले मेजर शेयर होल्डर आता है एसबीआई निफ्टी 50 ईटीएफ, जिसका इसमें स्टेक है 5.4% का।
एलआईसी जिनका स्टेक है 4.89% का, गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर जिनका स्टेक है 2.67 का। बाय the वे अगर आपको नहीं पता तो गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर का इंडियन स्टॉक मार्केट में काफी हैवी इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी चलता है। HDFC balance advantage fund का यहां पे हमारे पास कंट्रीब्यूशन आता है 1.97% का। अगर हम यहां पे एनुअल बेसिस पे इंपॉर्टेंट की रेशियोज को चेकआउट करें तो रिटर्न ऑन इक्विटी आपके लिए 2023 में था 15.89% का, 2022 में था 15.38% का, 2021 में था 15.17% का, कंसिस्टेंट है। आफ्टर टैक्स मार्जिन भी 25% के ऊपर पिछले तीन साल में कंसिस्टेंटली चल रहे हैं। सेल्स की ग्रोथ रेट 2023 में ओवरऑल 22% की थी, 2022 में 8% की थी, 2021 में 6% की थी, जो थोड़ी सी कोविड के बाद स्लो डाउन हो गया था, वापस से अब कंपनी कैचअप कर पा रही है। अगर हम क्वार्टरली डेटा को चेकआउट करें तो आपको नेट इनकम की परसेंटेज चेंज मिल जाएगा 20% के ऊपर का पिछले आठ क्वार्टर का, आप यहां पे चेकआउट कर सकते हो। जून क्वार्टर का 29% था, मार्च क्वार्टर का 21%, दिसंबर क्वार्टर का 20%, सितंबर क्वार्टर का 22% था। तो रेगुलर कंसिस्टेंट ग्रोथ हमें इसके फाइनेंशियल्स में देखने को मिल रही है। अभी तक के फाइनेंशियल्स में आई होप आपको फाइनेंशियल्स देख के समझ आया होगा कि किस तरीके के फाइनेंशियल्स पोस्ट कर रही है। फाइनली अगर हम ग्रॉस एनपीए की बात करें तो 1.12% था क्वार्टर फोर फाइनेंशियल ईयर 2023 का, और अगर हम पूरे साल 2023 की बात करें तो वहां पे हमारे पास नेट एनपीए निकल के आया था 0.27% का, जो काफी कंट्रोल फिगर हो जाता है। मतलब ये होता है कि सिर्फ फंडामेंटल एनालिसिस के बेसिस के ऊपर ये एक बहुत ही अच्छा फंडामेंटली साउंड स्टॉक है, एक ऐसा स्टॉक है जिसमें एफआईएस रेगुलरली पोजीशन बढ़ा रहे हैं, जो कंसिस्टेंट अपनी ग्रोथ देते जा रहा है। तो हमारी रडार में फंडामेंटल बेसिस पे ये स्टॉक तो अप्रूव हो जाता है। अब फाइनली हम चलते हैं टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर। देखिए, कभी भी आपको रैंडमली फंडामेंटल के ऊपर कभी भी बाय नहीं करना होता। फंडामेंटल आपको सिर्फ ये बताता है कि कौन से अच्छे स्टॉक है। सपोज करते हैं मार्केट में 4000 से ऊपर स्टॉक है, इस 4000 से ऊपर स्टॉक में से सिर्फ आपके पास 50 टू 70 स्टॉक की लिस्ट निकाल के दे देगा फंडामेंटल एनालिसिस कि भैया सिर्फ ये 50 से 70 स्टॉक है जिनको आप स्टडी कर सकते हो टेक्निकल एनालिसिस के लिए। टेक्निकल एनालिसिस ये बताता है कि कब एंट्री लेनी है, फंडामेंटल एनालिसिस आपको बताता है कौन से स्टॉक में एंट्री लेनी है। तो कौन सा स्टॉक तो हमें पता चल गया, पर अगर हमने बिना टेक्निकल एनालिसिस को यूज करे यहां पे एंट्री ली तो हमारे पेशेंस का समय, हमारा वेटिंग पीरियड बहुत लंबा हो सकता है, जिसकी वजह से हम पेशेंस को पहले लूज करके मार्केट से बाहर निकल जाते हैं। इसीलिए आप टेक्निकल एनालिसिस करना जरूरी है। इससे पहले कि हम डिटेल टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर जाए, आपके लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। 26th and 27th of August को सीक्रेट ऑफ मनी मेकिंग 2.0 होने वाला है, जो लाइव बैच होगा। और लाइव बैच के अलावा भी आप एक साल तक एक स्पेशल टेलीग्राम चैनल पर जुड़ते हैं जहां पे आपको एडिशनल एजुकेशन मिलती रहती है। जो आप सीखते हो सेशन में उसे आपको और यूज करने का, प्रैक्टिस करने का समय मिल जाता है। तो अगर आप इस बैच का पार्ट बनना चाहते हैं, बहुत लिमिटेड सीट है बिकॉज ये पहला लाइव बैच हो रहा है पूरे साल का, सिर्फ 12,500 फ्लैट इंक्लूसिव ऑफ टैक्सेस में आपको यहां पे एंट्री मिल रही है। डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट को चेकआउट करना मत भूलिएगा। सीट्स फुल हो जाए उससे पहले कंसिडर जरूर कर लीजिएगा, स्टडी कर लीजिएगा अगर यूजफुल लगे तो। तो चलिए चलते हैं अब टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर। सबसे पहले मैंने आपके लिए HDFC BANK का वीकली चार्ट यहां पे प्रेजेंट कर लिया है। एक ओवरऑल ट्रेंड समझने की हम कोशिश कर रहे हैं। देखिए, एक ऐसा स्टॉक है जिसमें आपको राउंडिंग बॉटम या फिर कप विथ हैंडल का पैटर्न बहुत बार देखने को मिलेगा, तो इस पैटर्न का आपको स्पेशल ध्यान रखना चाहिए जब भी आप ये स्टॉक के चार्ट को स्टडी कर रहे हो। अगर आप वीकली बेसिस पे चेकआउट करोगे तो आपको सबसे पहले मिलेगा कि जब मार्केट में 2020 का क्रैश आया था उस समय इसने एक ऑलमोस्ट एक अच्छा सा राउंडिंग बॉटम बनाया, ये उसका हैंडल बनाया और फिर यहां पे उसका ब्रेकआउट दे चुका था ये कप विथ हैंडल के पैटर्न का। तो कप विथ हैंडल के पैटर्न ने यहां पे ब्रेकआउट देने के बाद एक अच्छा मूव दे दिया था। उसके बाद वापस से इसने 2022 में जाके एक लंबा राउंडिंग बॉटम बनाया, यहां पे इसने हैंडल बनाया और हैंडल का ब्रेकआउट भी दिया, पर यहां पे ये कप विथ हैंडल का पैटर्न ब्रेकआउट का फेल हो गया था बिकॉज मर्जर की न्यूज आ गई थी। देखिए, टेक्निकल एनालिसिस आपको बताता है कि किस तरीके से चार्ट में पैटर्न फॉर्म हो रहे हैं, पर अगर कोई एक ऐसी एक्सटर्नल न्यूज आ जाए जिसका बहुत मेजर इंपैक्ट हो रहा है स्टॉक के ऊपर, तो वहां पे आपको थोड़ा बहुत ऊपर नीचे मिल जाता है, जिसकी वजह से यहां पे कप विथ हैंडल का पैटर्न फेल हो गया। मैं ये नहीं करूंगा कि यहां पे आपका स्टॉप लॉस हो गया, क्योंकि इस सिचुएशन में आपका स्टॉप लॉस रफली इस लेवल के आसपास 1540, जो आपका हैंडल का लो एरिया होता है वो होता है, पर अभी तक इसने मूव नहीं दिया है। मूव ना देने का सबसे मेन कारण यह है कि इस स्टॉक में न्यूज आ गई थी कि भैया HDFC, HDFC bank का मर्जर हो रहा है, तो काफी सारे म्यूचुअल फंड हाउसेस जिनके पास दोनों स्टॉक को मिला के 10% के ऊपर की होल्डिंग थी, उन्हें अपना माल बेचना पड़ रहा था, क्योंकि रेगुलेशन हमें ये डिमांड करती है, जिसकी वजह से ये स्टॉक में प्रेशर आ गया था। और अभी तक इसने कप विथ हैंडल का पैटर्न का ब्रेकआउट जो अप्रैल 2023 में दिया था वीकली चार्ट के ऊपर, वहां के बाद अभी तक कुछ बड़ा मूव नहीं दिया है। अब हम चलते हैं डेली चार्ट के ऊपर और डेली चार्ट को चेकआउट करते हैं कि डेली कैंडलस्टिक पे क्या बना रहा है। अगर आप यहाँ पे डेली कैंडलस्टिक को चेकआउट करोगे तो वापस से यहाँ पे आपको कप का पैटर्न देखने को मिल जाएगा, जिसका ब्रेकआउट रफली 1740 के ऊपर आएगा। अगर हम इंपॉर्टेंट लेवल्स की बात करें तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट लेवल इसके लिए आता है 1640 के आसपास का, जहां पे ये स्टॉक ऑलरेडी खड़ा है। इसका 50 डे मूविंग एवरेज का सपोर्ट भी होता है एंड फाइनल फाइनल सपोर्ट इसके लिए होने वाला है इस स्टॉक के लिए इमीडिएट बेसिस पे 1600 का। एज सच स्टॉक ने अभी तक बिल्कुल भी स्ट्रेच आउट नहीं किया है। ऐसा नहीं कि स्टॉक बहुत ज्यादा स्ट्रेच है जहां पे हमें दिक्कत है, पर हां ये स्टॉक ऐसा है जिसका ब्रेकआउट हमें 1740 के ऊपर मिलेगा, जहां पे ये स्टॉक स्पेशल स्टडी में आना चाहिए। और इस स्टॉक का फाइनल सपोर्ट होता है 1600 लेवल के आसपास का, जो इसका 200 डे मूविंग का एवरेज भी है। तो सपोर्ट इसके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, ब्रेकआउट 1740 के ऊपर रहेगा। ये हो गया हमारा कंप्लीट टेक्निकल एनालिसिस। अगर हमें मेजर सपोर्ट पे मिले या फिर ब्रेकआउट करता हुआ हो, तब हमारी स्टडी में ये स्टॉक आ जाना चाहिए, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट स्टॉक है जो फंडामेंटली एकदम साउंड है। आपका क्या ओपिनियन है स्टॉक के बारे में मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और मुझे ये भी कमेंट में बताइएगा कि नेक्स्ट स्टॉक आप कौन सा चाहते हो जिसका हम डिटेल में स्टडी करके आपको बताएं कि क्या बन रहा है फंडामेंटल्स, क्या बन रहा है technicals. Happy learning and I will see you very soon.